Hello students, how are you. चलिए 9th class में फिर से आपका स्वागत है। 9th class की साइंस हम किए हुए थे और आज का टॉपिक रहेगा हमारा कुछ सिंबल्स हम याद करेंगे और कैटायन या फिर एनायन पे चार्जेस याद करेंगे, कुछ रेडिकल्स याद करेंगे बच्चों आज हम। देखिए हमारा सबसे पहले एक टेबल है इसके अंदर, ये ना फार्मूला मेकिंग टॉपिक मैं आपको करवाऊंगा बोर्ड के ऊपर, उस पर फार्मूला मेकिंग टॉपिक के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे पास ये टॉपिक रहेगा। तो पहले आप इनको लर्न करो, hydrogen H plus, lithium L I plus, sodium N A plus, potassium K plus, ammonium N H four plus, silver A G plus, cuprous C U plus, aurus A U plus और एच मर्क्यूरस हमारा होता है एच जी प्लस। उसके बाद नेक्स्ट बताऊँ मैं आपको ऐसे कैटायन जिन पे टू प्लस चार्ज है भाई, तो उनके अंदर मैग्नीशियम आ गया हमारा M G two plus, barium B A two plus, calcium C A two plus, strontium S R two plus, cobalt C और ओ। देखो कोबाल्ट हमारा सी बड़ा ओ छोटा, और ये हो जाए अगर ऐसे तो इसको बोलते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड। दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है। उसके बाद nickel N I plus, N I two plus, मैग्न हमारा मैग्नस होता है M N two plus, zinc होता है Z N two plus, cadmium C D two plus, ferrous F E two plus, cupric, देखो बच्चों cupric C you two plus, ठीक है, क्यूप्रिक हमारा सी you two plus. अगर क्यूप्रस लिखूँ मैं इसको तो सी you plus लिखूंगा only. Mercuric M H G two plus, mercurous लिखूंगा तो H G plus. Plumbous, plumbous हमारा होता है पी बी होता है लेड, तो P B two plus, stannous होता है S N two plus, platinous होता है पी टी टू प्लस, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे आप याद करेंगे सिंबल और एटॉमिक मास। देखो कुछ इंपॉर्टेंट एटॉमिक मासेस दिए गए बच्चों इस टेबल में, सारे के सारे लर्न कर लो, कोई भी टेक्निक लगाओ बट इनको याद करो। फिर भी याद नहीं होते तो मेरे को बताओ, मैं ट्रिक बताता हूँ आपको इनको लर्न करने की। कॉपर का एटॉमिक मास क्या होता है बच्चों, 63.5, और फ्लोरीन का कितना होता है भाई 19, हीलियम का 4 होता है, हाइड्रोजन का 1, आयोडीन का 127, आयरन का 56, potassium is 39, silicon is 28 and, uh, silver is 108, sodium is 23, sulphur is 32 and zinc is 65। देखो जनरली मैं बताऊं, अगर हमारे पास इवन नंबर है, इवन नंबर में लगभग उसका डबल ही होता है बच्चों। इवन नंबर में क्या होता है, डबल होता है, लगभग डबल एटॉमिक मास होता है, जो एटॉमिक नंबर का डबल होता है लगभग। और ओड नंबर वगैरह हो तो उसमें क्या है बच्चों, एक ज़्यादा या पॉइंटों में भी हो सकता है कुछ, ठीक है। कुछ फार्मूले याद करो, name of compound, formula, element present. Element present तो आपको पता ही लग जाएगा जब फार्मूला करोगे, तो ये दो ही कॉलम याद करो। Ammonia is N H three, carbon dioxide C O two, water H two O, sulphur dioxide S O two, acidic होती है ये गैस नेचर में। और फिर हमारा है H N O three nitric acid, ठीक है। नाइट्रिक एसिड को बच्चों किससे बनाया जाता है, ओस्टवाल्ड प्रोसेस से बनाया जाता है इसको। Hydrochloric acid H C L होता है, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारा लिक्विड है तो इसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड बोलते हैं, अदरवाइज ये हाइड्रोक्लोर, हाइड्रोजन क्लोराइड गैस भी होती है, याद रखना। Sulphuric acid H two S O four, hydrogen sulphate होता है ये। Calcium carbonate C A C O three, limestone भी बोलते हैं, चौक भी बोलते हैं इसको। Silver nitrate A G N O three, After that sodium hydroxide सबसे स्ट्रॉन्ग बेस होता है, इसकी फोर्टीन होती है पीएच वैल्यू। के O H potassium hydroxide, sodium bicarbonate ये होता हमारा बेकिंग सोडा, मीठा सोडा जिसको बोलते हो, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। उसके बाद phosphoric acid H three P O four, carbonic acid cold drink में होता है, ये कोल्ड ड्रिंक बनती है जब H N O H two C O three, H N O two होता है बच्चों नाइट्रस एसिड। देखो एच एन ओ थ्री हमारा क्या था, एच एन ओ थ्री को मैं क्या बोल रहा था, nitric acid, H N O three nitric, nitric इक लगेगा पीछे अगर ज़्यादा ऑक्सीजन है तो, कम ऑक्सीजन हो जाए तो रस हो जाता, आर ओ यू एस हो जाता पीछे, R O U S nitric nitrous, समझो इस चीज़ को, सल्फ्यूरिक सल्फो सल्फ्यूरस, ठीक है। उसके बाद मैं बताऊँ आपको इसमें मार्बल मेरा C C O three, phosphine gas होती है एक पी एस थ्री बच्चों, फोस्फिन गैस होती है पी एस थ्री, एक होती है फोसजीन गैस, कौन सी गैस होती है, phosgene gas, C O C L two, जो क्लोरोफॉर्म ओपन करते हो ना आप एयर में तो ये गैस प्रोड्यूस होती है जिसकी वजह से आदमी बेहोश हो जाता है, ये वाली फोसजीन गैस होती है ये। उसके बाद H two S hydrogen sulphide, उसके बाद मैं बताऊँ आपको urea N H three, N H two C O N H two, N H two C O N H two बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है यूरिया, लेबोरेटरी में सबसे पहले बनाया गया था। ब्यूटेन, ब्यूटेन गैस होती है सी फोर एच टेन, ये एल पी जी होती है जो हमारी सिलेंडरों में भरी जाती है, आइसो ब्यूटेन बोलते हैं इसको। उसके बाद benzene C six H six, acetic acid C H three C O H, methane C H four, soda ash N A two C O three, या इसको सोडियम बाई सोडियम कार्बोनेट भी बोलते हैं। तो ये आप याद करें बहुत अच्छे से, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको फार्मूला मेकिंग करवाता हूँ। Thank you, have a nice day.